सुप्रभात बच्चों, कक्षा पांचवी, विषय हिंदी, उपविषय पाठ पाँच, चंबल की कहानी, उसकी जुबानी। पुस्तक का नाम अभिव्यक्ति हिंदी पाठ्य पुस्तक व्याख्यान एक। बच्चों, आज हम व्याख्यान एक में पाठ पाँच, चंबल की कहानी, उसकी जुबानी को पढ़ेंगे। पाठ में आए कठिन शब्द और शब्दार्थ जानेंगे। बच्चों, कहानी सुनोगे? मैं सुनाऊँगी तुम्हें अपनी कहानी, सच्ची कहानी। मेरी कहानी लंबी तो है, पर है मज़ेदार। एक बार सुनना शुरू करोगे तो सुनते ही चले जाओगे। अपना बचपन सबको अच्छा लगता है ना? वे शैतानी करने के दिन, लड़ने झगड़ने के दिन, खेलने कूदने के दिन। बच्चों, सभी को अपना बचपन अच्छा लगता है। बचपन में वे शैतानियाँ करते हैं, लड़ते झगड़ते हैं, खेलते कूदते हैं। कितने मज़ेदार थे। तो मैं अपने बचपन से ही शुरू करती हूँ। मैं पहाड़ की बेटी हूँ, पर्वत कन्या। अपने पिता की बहुत प्यारी। मेरे पिताजी बड़े प्रसिद्ध हैं। बच्चों, प्रसिद्ध का अर्थ होता है मशहूर, नामी। वे अपने देश के बीचों बीच मध्य प्रदेश में रहते हैं। उनका नाम है विंध्याचल। यही मेरा जन्म हुआ और मेरा नाम रखा गया चंबल। जब मेरा जन्म हुआ तब मैं बहुत पतली थी। पिताजी सोचते थे इस दुबली पतली का क्या होगा, पर मैंने उनकी यह आशंका दूर कर दी। मैं तो पैदा होते ही तेज चलने लगी। बच्चों, आशंका का अर्थ है संदेह। चंबल कहती है कि मैंने अपने पिता के संदेह को, शंका को दूर कर दिया। मैं तो पैदा होते ही तेज चलने लगी।
एक बार चलना आरंभ किया तो रुकी ही नहीं। आरंभ का अर्थ है बच्चों शुरुआत। जब मैंने चलना शुरू कर दिया तो मैं नहीं रुकी। कई रुकावटें आई, ऊबड़ खाबड़ रास्ते आए, पर मैंने हार नहीं मानी। चलती गई चलती गई। पहले अपने जन्म स्थान मध्य प्रदेश में घूमती रही, फिर राजस्थान की ओर चल पड़ी। रास्ते में मिली मेरी बहन शिप्रा। बच्चों, शिप्रा एक प्रसिद्ध नदी है। बहन से मिलकर भाग्यशाली हैं। रास्ते में मिली मेरी बहन शिप्रा। बहन से मिलकर बड़ा मज़ा आता है ना। इस बारे में मैं बहुत भाग्यशाली हूँ। मेरी एक नहीं कई बहनें हैं। एक बहन तो मुझसे बहुत ही प्यार करती है। मुझसे मिलने लगभग चार सौ तिरासी किलोमीटर दूर से आती है। वह राजस्थान की ही है। नाम है बनास। अपनी इन बहनों का प्रेम समेटे मैं आगे बढ़ती हूँ। आगे देखती क्या हूँ कि मेरी दो और राजस्थानी बहनें काली सिंध और पार्वती मेरे स्वागत के लिए बाहें फैलाए हुए हैं। वहाँ मेरी खुशी का ठिकाना नहीं रहता। मैं दोनों से गले मिलती हूँ और राजस्थान में घूमने निकल पड़ती हूँ। राजस्थान की एक एक इंच ज़मीन वीर राजपूतों के बलिदान की कहानी कहती है। बलिदान का अर्थ है बच्चों त्याग। सच, मैं बड़े बड़े पत्थर, ऊँची ऊँची पहाड़ियों और घाटियों के बीच उछलती कूदती चलती हूँ। इसलिए यहाँ के लोग मुझे चंचल चंबल भी कहते हैं। चंचल का अर्थ होता है बच्चों शरारती या नटखट। मैं लगातार चलती रहती हूँ। बहुत लंबा रास्ता है, इतनी दूर चलते चलते थक जाती है। चाहती हूँ कुछ आराम मिले। आराम तो माँ की गोद में ही मिलता है।
और सामने माँ जैसी यमुना दिखाई देने लगती है। उनकी गोद में समाने के लिए मैं तेज़ी से दौड़ती हूँ। यमुना मैया बड़ी विशाल है। बच्चों, विशाल का अर्थ है बहुत बड़ा। यमुना मैया बहुत बड़ी है। मुझे एकदम अपनी ममता भरी गोद में समेट लेती है। मुझे और क्या चाहिए? मुझे अपने माता पिता की सीख याद है, तुम्हें भी याद रखनी चाहिए। ये वे यही कहते रहे हैं कि जो दूसरे के काम आए वही सच्चा इंसान है। जहाँ तक हो सके दूसरों के काम आते रहो, उन्हें सहायता देते रहो। मेरे पास देने को क्या है, बस पानी। लोगों ने मुझसे कहा, दीदी हम तुम्हें बांधेंगे, हम तुम्हें जहाँ चाहेंगे ले जाएँगे, दूर दूर तक तुम्हें धाराओं में बांटेंगे। वे तुम्हारी बेटियाँ होंगी, ये बेटियाँ ज़मीन को हरा भरा करेंगी, नई फसलें उगेंगी, खुशहाली आएगी। मेरे लिए इससे बड़ी खुशी की बात और क्या होगी। मैं उनके प्रेम में बंध गई। लोगों ने मेरे साहस की एक और परीक्षा ली। बच्चों, साहस का अर्थ होता है हिम्मत। मुझसे कहा, हम तुम्हें बांधकर ऊंचाई से गिराएँगे, हम तुमसे बिजली पैदा करेंगे, बोलो तैयार हो? अरे मैं और बिजली, मेरे पानी में ऐसी ताकत। मैं खुशी से नाच उठी, कल्पना में खो गई। मेरा पानी बिजली बनाएगा, दूर दूर तक अंधियारा दूर होगा, गाँव में प्रकाश फैल जाएगा, एक नया सूरज उगेगा। मैं लोगों के स्नेह में पूरी तरह बंध गई। स्नेह का अर्थ होता है बच्चों प्रेम। मैं लोगों के प्रेम में पूरी तरह बंध गई।
लोग भी मेरे उपकार से बंध गए और मुझे पूजने लगे। उपकार का अर्थ होता है बच्चों, एहसान। लोग मेरे एहसान से बंध गए और मुझे पूजने लगे। मुझे चामल माता के नाम से पुकारने लगे। मैं धन्य हो गई। बस यही है मेरी कहानी। एक छोटी सी दुबली पतली धारा से बढ़कर विशाल बन जाने की, अपने को बंधवाकर जन जन के उपयोग की बन जाने की। अपने को बंधवाकर जन जन के उपयोग की बन जाने की। एक चुलबुली कन्या से पूजनीय माँ बन जाने की कहानी, मेरी कहानी। पूजनीय का अर्थ होता है बच्चों, पूजा करने योग्य। बच्चों, अब हम पाठ में आए कठिन शब्दों को जानेंगे। कठिन शब्द नंबर एक, मज़ेदार। नंबर दो, प्रसिद्ध। नंबर तीन, शैतानी। नंबर चार, विंध्याचल। नंबर पाँच, आशंका। नंबर छः, शिप्रा। नंबर सात, बाहें। नंबर आठ, हिम्मत। नंबर नौ, अंधियारा। नंबर दस, बंधवाकर। एक बार पुनः दोहराते हैं। नंबर एक, मज़ेदार। नंबर दो, प्रसिद्ध। नंबर तीन, शैतानी। नंबर चार, विंध्याचल। नंबर पाँच, आशंका। नंबर छः, शिप्रा। नंबर सात, बाहें। नंबर आठ, हिम्मत। नंबर नौ, अंधियारा। नंबर दस, बंधवाकर। बच्चों, अब हम पाठ में आए शब्दों के अर्थ जानेंगे। शब्दार्थ। नंबर एक, प्रसिद्ध। बच्चों, प्रसिद्ध का अर्थ है मशहूर, नामी। नंबर दो, आशंका। आशंका का अर्थ है संदेह, शंका। बच्चों, आशंका का अर्थ है संदेह या शंका। नंबर तीन, आरंभ। आरंभ का अर्थ है शुरुआत। नंबर चार, शिप्रा। शिप्रा का अर्थ है एक प्रसिद्ध नदी। नंबर पाँच, बलिदान। बलिदान का अर्थ है त्याग।
नंबर छः, चंचल। चंचल का अर्थ है शरारती, नटखट। नंबर सात, विशाल। विशाल का अर्थ है बहुत बड़ा। नंबर आठ, साहस। साहस का अर्थ है हिम्मत। नंबर नौ, स्नेह। स्नेह का अर्थ है प्रेम। नंबर दस, उपकार। उपकार का अर्थ है एहसान। नंबर ग्यारह है पूजनीय। पूजनीय का अर्थ है पूजा करने योग्य। बच्चों, पाठ के शब्दार्थ एक बार पुनः दोहराते हैं। नंबर एक, प्रसिद्ध। प्रसिद्ध का अर्थ है मशहूर, नामी। नंबर दो, आशंका। इसका अर्थ है संदेह या शंका। नंबर तीन, आरंभ। इसका अर्थ है शुरुआत। नंबर चार, शिप्रा। इसका अर्थ है एक प्रसिद्ध नदी। नंबर पाँच, बलिदान। इसका अर्थ है त्याग। नंबर छः, चंचल। इसका अर्थ है शरारती, नटखट। नंबर सात, विशाल। इसका अर्थ है बहुत बड़ा। नंबर आठ, साहस। इसका अर्थ है हिम्मत। नंबर नौ, स्नेह। इसका अर्थ है प्रेम। नंबर दस, उपकार। इसका अर्थ है एहसान। नंबर ग्यारह है पूजनीय। इसका अर्थ है पूजा करने योग्य। बच्चों, आज आपका गृह कार्य है पाठ पाँच, चंबल की कहानी, उसकी जुबानी, गृह कार्य। कक्षा में कराए गए कठिन शब्द और शब्दार्थ अपनी कॉपी में सुंदर लेख में लिखो। बच्चों, आपको पाठ पाँच के शब्दार्थ और कठिन शब्द अपनी कॉपी में सुंदर लेख में लिखने हैं। धन्यवाद।